हेलो दोस्तों, मिष्टी फ़ूड में आपका स्वागत है। नमस्कार, आज हमने बनाया है बैगन का भरवा। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। मेरा वीडियो आप पूरा देखिए। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना और लाइक करना मत भूलिए। चलिए देखिए हमने कैसे बनाया है बैगन का भरवा। इसके लिए हमने आधा किलो बैगन लिया है। इसको हमने धो करके रख लिया है पहले से। इस तरह से आप धो करके तैयार कर लीजिए। अब इसमें हम जो भरवा बनाने के लिए मसाला तैयार करेंगे, हमने लिया है दो प्याज और दो हरा मिर्चा और लहसुन की कली। इसको आपको मिक्सी में पीस लेना है। इस तरह से पहले से आप पीस करके तैयार कर लीजिए। और हमने फ्राई पैन में डाला है सरसों तेल। गर्म होने के बाद इसको आपको थोड़ा फ्राई करना है। अब हम पिसा हुआ प्याज और लहसुन, हरा मिर्चा इसको हम थोड़ा भून लेंगे, जिससे प्याज हमारा पक जाए और इसमें जो प्याज का पानी है वो सूख जाना चाहिए। इस तरह से हम इसको भून लेंगे। इसमें हमने मसाला डालने के लिए लिया है धनिया, जीरा, मेथी, मंगरेल और सौंफ। यही मसाला जो है अचार में तैयार होता है, इसको आप भून लीजिए। अब बहुत ही हल्के फ्लेम में आपको भूनना है कि मसाला जले ना। इस तरह से आपको सारे मसाले को भून लेना है। अब भूनने के बाद इसको मिक्सी में हम पीसेंगे ठंडा होने पर। देखिए हमारा मसाला ठंडा हो गया है, अब इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। हमने मिक्सी में पीस करके तैयार कर लिया है। अब भरवा बनाने के लिए हमने लिया आमचूर, लाल मिर्चा पाउडर और हल्दी पाउडर और नमक। अब एक एक चम्मच सब कुछ आपको डाल देना है। इस तरह से हमने हल्दी, नमक, आमचूर पाउडर और हींग भी हमने डाला है इसमें। सब कुछ आपको डाल देना है और इसके बाद भुना हुआ मसाला हम इसे डाला है, जिस हिसाब से आपका आपका बैगन रहे उस तरह से आप मसाला डाल सकते हैं इसमें। और और बैगन को कट करने के बाद आप एक बार ये देख लीजिए कि बैगन ख़राब ना हो। अगर बैगन अच्छा हो तो उसी को रखिए, बाकी बैगन फेंक दीजिए। और मसाला देखिए हमारा एकदम तैयार हो गया है। देखिए हमने सारे बैगन का कट करके रख लिए हैं, इसमें कोई बैगन ख़राब नहीं था। अगर बैगन में कीड़े भी होते हैं इसलिए आप उसको निकाल के फेंक दीजिए और इस तरह से एक एक बैगन को आप भर दीजिए मसाले को। इसी तरह से सारे बैगन को हमने भर करके तैयार कर लिया है। यही मसाला अचार में भी पड़ता है, आप इसको बना के रख सकते हैं। हमने फ्राई पैन में सरसों तेल डाला है, इसमें ज़्यादा तेल नहीं लगता है। और एक एक बैगन को आप इसमें रख दीजिए। अब बस इतना ध्यान दीजिएगा क्या कि जिधर से मुंह खुला हुआ है उधर का जो पार्ट है वो तेल की तरफ नहीं होना चाहिए। ऐसे ऐसे हमने सारे बैगन को रख दिया। अब इसको हम ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। इसको आप ढक दीजिए, ये भाप से पक जाएगा। और इस तरह से आप बराबर इसको हर दो दो तीन तीन मिनट पे देखते रहिए कि जलने भी ना पाए और उलट पलट के आपको बैगन का को अच्छे से सेक लेना है। अब बहुत ही कम तेल में ये बन करके तैयार होता है।
इस तरह से देखिए हमने उलट पलट के इसको सेक लिया है। अब ये एकदम गल भी जाएगा। देखिए मेरा बैगन का भरवा बन करके तैयार हो गया है। मेरा बैगन का भरवा बन करके तैयार हुआ है। एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप इसको दाल, चावल और रोटी, पराठा, पूड़ी जिससे मन करे आप बना करके खा सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप इसको बना सकते हैं। और जिस मसाले को हमने इस्तेमाल किया है, आप इसको मसाला बना करके रख लीजिए। इसको आप अचार में या कोई भी सब्ज़ी आप बना मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिएगा। नमस्कार, अब मिलेंगे अगले वीडियो में।